नमस्कार साथियों, न्यूज क्लिक के डेली राउंड अप में हम आपका स्वागत करते हैं। तो सबसे पहले आज की मुख्य खबरें। बीते 24 घंटे में सामने आए कोरोना के अब तक के सबसे अधिक मामले। पीएम केयर्स फंड से झारखंड को मिला प्रति व्यक्ति महज दो रुपए। राजस्थान की सरकार में भी भाजपा द्वारा सेंधमारी का आरोप। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं कोरोना के अपडेट से। स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक बीते 24 घंटों में अब तक के सबसे ज्यादा यानी 10,956 नए मामले सामने आए हैं। तीन सौ छियानवे मरीजों की मौत हो चुकी है और छह हजार एक सौ छाछठ मरीजों को ठीक किया जा चुका है। देश भर में अब कोरोना वायरस से संक्रमित कुल मरीजों की संख्या दो लाख संतानवे हजार पांच सौ पैंतीस हो गई है, जिसमें से एक लाख सैंतालीस हजार एक सौ पंचानवे मरीजों को ठीक किया जा चुका है और कोरोना संक्रमण के कारण अभी तक आठ हजार चार सौ अंठानवे मरीजों की मौत हो चुकी है। देश में कुल सक्रिय मामलों यानी कि एक्टिव केसेस की संख्या बढ़कर एक लाख इकतालीस हजार आठ सौ बयालीस हो गई है। Indian Council of Medical Research द्वारा आज सुबह 9 बजे जारी आंकड़ों के मुताबिक अभी तक कुल तिरपन लाख तिरसठ हजार चार सौ पैंतालीस सैंपल की जांच की गई है, जिनमें से एक लाख पचास हजार तीन सौ पांच सैंपल की जांच बीते 24 घंटों में हुई है। तो चलते हैं आपकी दूसरी खबर पर जो झारखंड से जुड़ी है। बिहार की गरीब जनता के बीच बहत्तर करोड़ रुपए का एलईडी लगवाकर अमित शाह की वर्चुअल रैली का संदेश पहुंचाया जा रहा है। बात जहां न पहुंचे राशन वहां पहुंचे भाषण वाली हो गई है। इसी बीच खबर आ रही है कि कोरोना महामारी से जूझने के लिए केंद्र सरकार ने झारखंड को पीएम केयर्स फंड द्वारा महज आठ करोड़ तिहत्तर लाख रुपए की राशि भेजी है। झारखंड के मुख्यमंत्री ने इस पर ट्वीट कर इसे राज्य की गरीब जनता के साथ मजाक करार दिया है और कहा है कि तीन करोड़ चौहत्तर लाख की आबादी वाले झारखंड में अगर यह पूरी राशि बांट दी जाए तो प्रदेश के सभी नागरिकों को प्रति व्यक्ति मात्र दो रुपए ही मिल सकेंगे। अब अंतिम खबर जो राजस्थान के सियासी ड्रामे से जुड़ी है। देश कोरोना से जूझ रहा है और भाजपा कर्नाटक, गुजरात और मध्य मध्य प्रदेश की तरह राजस्थान की सरकार में भी तोड़फोड़ करने के लिए अपना सियासी घोड़ा बेलगाम दौड़ा रही है। राजस्थान में आने वाले 19 जून को तीन राज्यसभा सीटों के लिए चुनाव है। Congress ने केसी वेणुगोपाल और नीरज डांगी, वहीं भाजपा ने राजेंद्र गहलोत और ओंकार सिंह को उतारा है। संख्या बल के हिसाब से 200 विधानसभा सीट वाली राजस्थान में Congress को 107 सीटें और भाजपा के पास केवल बहत्तर सीटें मिली थीं।
इसमें से Congress के आठ विधायकों ने इस्तीफा दे दिया है, इसलिए Congress के पास निन्यानवे और भाजपा के पास हाल फिलहाल बहत्तर का आंकड़ा है। हर प्रत्याशी को जीतने के लिए कम से कम इक्यावन वोट चाहिए। Congress को दोनों उम्मीदवारों को जिताने के लिए 102 वोटों की जरूरत है, जो आसानी से मिलते दिख रहे हैं। Congress के साथ तेरह निर्दलीय, लेफ्ट, बीटीपी के दो दो और एक आरएलडी विधायक हैं। भाजपा के पास खुद के बहत्तर विधायकों के अलावा तीन वोट आरएलपी के हैं। भाजपा के पास सिर्फ एक प्रत्याशी को जिताने का बहुमत है। राजस्थान का सियासी खेल इसी पृष्ठभूमि में रचा जा रहा है। शिकायत मिल रही है कि भाजपा निर्दलियों को पैसे लो, इस्तीफे दो जैसे लालच दे रही है। इस पर आगे की रणनीति तय करने के लिए मुख्यमंत्री Ashok Gehlot ने बुधवार शाम मुख्यमंत्री आवास पर बैठक की। इसके बाद Congress ने निर्दलीय समेत 110 विधायकों को जयपुर की होटल शिवविलास में शिफ्ट कर दिया। बाद में गहलोत भी होटल पहुंचे और विधायकों को एकजुट रहने की नसीहत दी। सूचनाएं मिल रही हैं कि भाजपा 5 से 10 करोड़ रुपए एडवांस में देने का ऑफर दे रही है। कैश भी ट्रांसफर हो रहे हैं। गहलोत ने आरोप लगाया है कि चुनाव दो महीने पहले भी हो सकते थे, लेकिन गुजरात और राजस्थान में खरीद फरोख्त पूरी नहीं होने के कारण भाजपा ने इसमें देरी की। Congress के मुख्य सचेतक महेश जोशी ने एंटी करप्शन ब्यूरो के डीजी को पत्र लिखकर शिकायत की है कि कर्नाटक, गुजरात और मध्य प्रदेश की तरह राजस्थान में भी चुनी हुई सरकार को अस्थिर करने के लिए विधायकों को 25 करोड़ रुपए तक का ऑफर किया जा रहा है। उन्होंने इस पर कानूनी कार्रवाई करने की मांग की है। इसी बीच जयपुर में बड़ा कैश ट्रांसफर होने का लिंक भी मिला है, जिसकी जांच शुरू हो गई है। भाजपा नेता राजेंद्र राठौड़ ने इस बाड़ाबंदी को ग्रेट पॉलिटिकल ड्रामा बताया। उन्होंने कहा कि बसपा के छह विधायकों को तोड़ने वाली Congress अब Horse Trading यानी कि खरीद फरोख्त का राग अल्पा रही है। Congress को अपने ही विधायकों के संभावित विद्रोह, आंतरिक गुटबंदी से मजबूर होकर यह कदम उठाना पड़ा है। नेतृत्व का मनोबल कमजोर है, असुरक्षा की भावना है, इसकी वजह से बाड़ाबंदी जैसे अलोकतांत्रिक कदम उठाने के लिए सरकार मजबूर हुई है। Congress के प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला का कहना है कि भाजपा का जनमत में विश्वास ही नहीं है, भरोसा ही नहीं है। उसका चरित्र ही है प्रजातंत्र का चीरहरण करना और राजस्थान की वीरभूमि पर भाजपा के इस षड्यंत्र को हम कामयाब नहीं होने देंगे। सियासी ड्रामा जारी है। अब आने वाला वक्त ही बताएगा कि क्या होगा। क्या Congress के विधायक खुद को लालच से दूर रख पाएंगे या भाजपा पैसे के दम पर एक और राज्य पर कब्जा जमाए पाएगी? इस पूरे प्रकरण पर देखिए वरिष्ठ पत्रकार Abhisar Sharma की राय का यह छोटा सा हिस्सा।
Congress जो है अपने तमाम विधायकों को राजस्थान के अंदर वो रिजॉर्ट्स में भेज रही है। मुझे तो ऐसा लगता है कि Congress के जो विधायक हैं ना, आधा समय जो है वो रिजॉर्ट्स में ही रहते हैं। अब आप कह सकते हैं कि भाई Congress जो कर रही है वो झूठ होगा, मगर मुझे बताइए, गुजरात में तो तीन विधायक Congress के इस्तीफा देके BJP में आ गए। वहां पर राज्यसभा के चुनाव होने हैं और यही डर अब राजस्थान में भी सामने उभर कर आ रहा है। तो प्राथमिकताएं क्या हैं इस पॉलिटिकल पार्टी की? जैसे मैंने कहा ना भैया, आपकी जो, आपका जो उद्देश्य होना चाहिए कोरोना के मरीज कम करने का होना चाहिए, विपक्ष के नंबर्स कम करने का नहीं होना चाहिए। बात यहां नहीं रुकती है, क्योंकि हम लगातार देखते आ रहे हैं, चाहे बेंगलुरु हो, मध्य प्रदेश हो, गुजरात हो, हर जगह वही ऑपरेशन कमल का खौफ। कल ही मैंने अपने एक शो में बात की और मैं चाहता हूं आप फिर से सुनिए। शिवराज सिंह चौहान ने कथित तौर पर इस ऑडियो, इस वायरल ऑडियो में, जिसका वीडियो भी सामने उभर कर आ गया है, जिसे Congress के नेता नरेंद्र सलूजा ने पोस्ट किया है, वो ऑडियो का हिस्सा सुनिए जिसमें साफ तौर पर शिवराज सिंह चौहान दो बातें कहते हैं। पहली बात ये कहते हैं कि केंद्र सरकार ने, यानी कि केंद्रीय आला कमान ने फैसला कर दिया कि कमलनाथ की सरकार नहीं रहनी चाहिए और फिर ज्योतिरादित्य सिंधिया के चलते ये ऑपरेशन संभव नहीं हो पाता। खुद उन्होंने बात कही और बाद में वो ये भी कहते हैं भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को कि इस सीट से हमें जितवाना है, क्योंकि आप जानते हैं चौबीस सीटों पर उपचुनाव हो रहे हैं, इस सीट से BJP को जितवाना है, प्रधानमंत्री का फैसला गलत ना हो जाए। तो कहीं ना कहीं शिवराज सिंह चौहान ये इशारा कर रहे हैं कि ये उस स्तर पर यह फैसला लिया गया था कमलनाथ की सरकार को गिराने का। सुनिए,
केंद्रीय नेतृत्व ने तय किया कि सरकार गिरनी चाहिए, ये बर्बाद कर देगी, तबाह कर देगी। और आप बताओ, ज्योतिरादित्य सिंधिया जी और तुलसी भाई के बिना सरकार गिर सकती थी क्या? और कोई तरीका नहीं था।
तो प्राथमिकता यहां पर साफ तौर पर दिखाई दे रही है इस पॉलिटिकल पार्टी की। और फिर आप लोग क्या कहते हैं कि विपक्ष क्या कर रहा है, और आपकी देखा देखी वो गुरु शिष्य परंपरा होता है ना, क्योंकि अमित शाह ने कह दिया विपक्ष क्या कह कर रहा है, या रविशंकर प्रसाद ने कह दिया कि विपक्ष क्या कर रहा है, उसके चलते क्या होता है, तमाम न्यूज चैनल्स लाइन से लग जाते हैं, विपक्ष क्या कर रहा है, विपक्ष क्या कह रहा है।
हमारी खबरों को आप NewsClick के वेबसाइट, फेसबुक, ट्विटर और हमारे वीडियो को यूट्यूब चैनल NewsClick पर देख सकते हैं। शुक्रिया, आप देखते रहिए NewsClick.